नमस्कार, ज्योतिष चक्र विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, मैं आपका दोस्त पंकज आपका स्वागत हूं। ज्योतिष चक्र कार्यक्रम में हम सब इस, इसी सप्ताह, इसी समय, इसी दिन आपसे मिलते हैं। आज इस खास कार्यक्रम में आपको बताएंगे 9 जनवरी से 15 जनवरी का राशि भविष्य, अगले एक सप्ताह में कैसी रहेगी ग्रहों की चाल, किस राशि के भाग्यशाली की बदलेगी किस्मत, और साथ ही पैसा, प्रॉपर्टी और पावर का भी आपको बताएंगे जबरदस्त फॉर्मूला। साथ ही राजकीय हलचल और देश की आर्थिक बाजार की भी करेंगे विशेष बातचीत। दोस्तों, आपको भी ये बता दें कि इस लाइव कार्यक्रम में आप जो भी आपकी समस्या है वो हमें पूछ सकते हैं। हमारे स्क्रीन पर दिए टोल फ्री नंबर पर फोन करके आप अपनी समस्या बता सकते हैं, आपको यहां से समाधान भी मिलेगा। तो अब शुरू करते हैं आज का ये कार्यक्रम ज्योतिष चक्र विशेष। तो 12 राशि के जातकों के लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा, इसके लिए विशेष मार्गदर्शन हेतु हमारे साथ संपूर्ण जानकारी के लिए जुड़े हैं न्यूज़ 18 के स्टूडियो पर हमारे साथ हैं विश्व प्रसिद्ध और जाने माने ज्योतिषी बेजान दारूवाला के पुत्र एस्ट्रो फ्रेंड बेजान दारूवाला जी। चिराग जी, आपका तहे दिल से स्वागत।
श्री गणेशाय नमः।
चिराग जी, अ, सब लोग अपने टीवी स्क्रीन पर बैठ गए हैं अपना भविष्य जानने के लिए। तो पहले बात कर लेते हैं सप्ताह में कौन-कौन सी राशि के जातकों का भाग्य खुलेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि के लिए आने वाला ये सप्ताह क्या लेकर आया है?
श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद रखता हूं कि आप सब बहुत मजे में होंगे। दोस्तों, मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा कि आप हमारे साथ हर रविवार को सुबह 8 बजे जुड़िए। आपको जरूर से कुछ ना कुछ फायदा होगा, कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी मिलेगी। आज हम बात करेंगे कि आने वाला यह सप्ताह यानी कि 9 जनवरी से 15 जनवरी 2023 का यह सप्ताह आप सभी के लिए कैसा रहेगा। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे मेष राशि से। गणेश जी कहते हैं कि मेष राशि वालों, चिंता करने की थोड़ी सी भी जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपका कोई सपना पूरा होने वाला है। अब आपका सपना क्या हो सकता है? आपका सपना ये हो सकता है कि आपको करियर में प्रोग्रेस मिले, व्यवसाय में कुछ अच्छे क्लाइंट्स मिले, नए ऑर्डर्स मिले। जो स्टूडेंट्स हैं उनका सपना ये हो सकता है कि यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिले या तो फिर अच्छा रिजल्ट आए।
दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं उनका रिलेशनशिप और भी इंप्रूव होगा। व्यापार कर रहे हैं, अगर आप व्यापार को एक्सपांड करना चाहते हैं तो उसकी प्लानिंग आप इसी सप्ताह से करिए, जरूर से आपके फेवर में कुछ अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। आप यह समझ लीजिए कि यह सप्ताह यानी क्या, यह सप्ताह यानी विश फुलफिलमेंट वाला सप्ताह है। आपकी जो भी इच्छाएं हैं, जो भी दिमाग में चीजें चल रही हैं, जो भी प्लानिंग आप कर रहे हैं वो जरूर से फुलफिल होगा। कुछ उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल सकते हैं, पर आपको अपना मन मक्कम रखना है, आपको मेंटली थोड़ा मजबूत रहना है। मेष राशि वालों, यह समझ लीजिए कि बहुत कुछ कर सकते हैं, सब कुछ आपके हाथ में है, पर हर एक चीज अगर आप प्लानिंग के साथ करते हैं, प्रॉपर कम्युनिकेशन के साथ करते हैं, प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ करते हैं, तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको क्या करना है, पीपल के वृक्ष के नीचे दिया जलाना है और हर शुक्रवार को सफेद वस्तुओं का दान करें, चावल का दान करें, मिठाइयों का दान करें, सफेद वस्त्रों का, कपड़ों का भी आप दान कर सकते हैं। उससे क्या होगा, उससे आपके जीवन में, आपके व्यापार में जो भी बाधाएं आ रही हैं, जो भी तकलीफें आ रही हैं, जो भी अड़चने आ रही हैं, धीरे धीरे वो कटती जाएगी। और बाधाएं कटती है तो क्या होता है, तो अच्छा रिजल्ट मिलना आपको शुरू होता है। यानी यह समझ लीजिए मेष राशि वालों, यह सप्ताह बहुत ही बेहतरीन जाएगा। अब हम आएंगे दूसरी राशि यानी कि वृषभ राशि। गणेश जी कहते हैं कि वृषभ राशि वालों, यह सप्ताह आपको कुछ अच्छे समाचार प्राप्त हो सकते हैं। अच्छे समाचार क्या हो सकते हैं? आपके ऊपर कोई केस चल रहा हो, कोई पुलिस केस हो, लीगल केस हो, तो शायद वो आपके समाधान में हो, या तो फिर दोनों का समाधान हो सकता है। तीसरी चीज, आपके कहीं पैसे अटके हुए हो तो अटके हुए पैसे भी आपको मिल सकते हैं। आपका जो दाम्पत्य जीवन है बहुत ही सुखमय रहेगा। जो लोग विदेश जाना चाहते हैं, जो लोग कुछ डिफरेंट करना चाहते हैं, कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं, जो लोग कुछ इन्वेंट करना चाहते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंटली जो लोग स्टार्टअप करना चाहते हैं, उनके लिए सप्ताह बेहतरीन है। आपको एक जो स्टेप है वो आगे लेना होगा, थोड़ा सा आपको तो एफर्ट्स अपना ज्यादा देना होगा। वृषभ राशि वालों, यह समझ लीजिए कि अभी जो कार्य करेंगे वो आने वाले समय में आपको बेहतरीन रिजल्ट, बेहतरीन परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा।
सबसे इंपॉर्टेंटली, अगर आप कोई भी चीज पार्टनरशिप में करना चाहते हैं तो हमारा ये सजेशन है कि ना करें। भागीदारी वाला व्यवसाय आपके फायदे में नहीं रहेगा, आपको नुकसान हो सकता है या तो फिर लॉन्ग टर्म में कुछ ना कुछ आपके साथ गलत हो सकता है। भागीदारी में ना करें। इंपॉर्टेंट यह है कि आप खुद करें, आपका दिमाग दौड़ाए और सबसे इंपॉर्टेंट थोड़ा सा चालाकाई के साथ कार्य करिए, जरूर से आपको मजा आएगा। वृषभ राशि वालों, चिंता करने की थोड़ी सी भी जरूरत नहीं है, पॉजिटिव हो जाइए और धीरे धीरे अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़िए। समय आपका है, सप्ताह आपका है, चिंता ना करिए। अब हम आएंगे तीसरी राशि यानी कि मिथुन राशि। गणेश जी कहते हैं कि मिथुन राशि वालों, जीवन में उतार चढ़ाव आपने कई देखे हैं। अब, अब क्या चीज का समय आ गया है? अब समय आ चुका है परिवर्तन का। तो क्या चीज का परिवर्तन? अगर आप जॉब कर रहे हैं, अगर आप खुद का व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, उसका प्लानिंग कर सकते हैं, पर कोई भी प्रकार का जोखिम नहीं लेना है। जोखिम लेंगे या जो निवेश करेंगे शेयर बाजार में तो शायद आपको नुकसान हो सकता है। मिथुन राशि वालों, यह समझ लीजिए कि अगर आप दूसरा व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय बेहतरीन है। विदेश रिलेटेड कोई कार्य करना चाहते हैं तो भी समय बहुत बेहतरीन है। सेहत का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और साथ-साथ में वैवाहिक जीवन में कुछ दिक्कतें आ सकती है, मनमुटाव हो सकता है, पर हमारा यही आप लोगों को सजेशन है कि आप लोग कोई भी प्रकार का मनमुटाव होता है तो मन को शांत रखें। कोई भी प्रकार का आपको एक्साइटेड नहीं हो जाना है, एकदम जिद्दी नहीं बन जाना है और सबसे इंपॉर्टेंटली आपका जो ईगो है उसे साइड में रखिए। यह समझ लीजिए अगर आप ये दो तीन चीजें करते हैं, थोड़ा सा मन को शांत रखते हैं, तो जरूर से वैवाहिक जीवन में जो तकलीफें आ रही है वो धीरे-धीरे फिनिश हो जाएगी। अगर व्यापार में भागीदारी के साथ, पार्टनर्स के साथ कोई डिस्प्यूट हो रहा है या तो फिर कोवर्कर्स के साथ कोई मनमुटाव चल रहा है तो वो भी निकाल आ सकता है। यानी कि यह सप्ताह क्या चीज का सप्ताह है? यह सप्ताह निकाल का सप्ताह है। और सबसे इंपॉर्टेंट यह है कि आप अगर ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो थोड़ा सा उसे अवॉइड करिएगा। ट्रैवलिंग में कुछ प्रकार की इश्यूज आ सकते हैं, एक्सीडेंट्स के भी योग है, इग्नोर करिए ट्रैवलिंग, खाली अपने कार्य पर ध्यान दीजिए, अपना बेस्ट दीजिए। मिथुन राशि वालों, समझ लीजिए कि आप अभी जो किया वो आपको अभी ही रिजल्ट मिलेगा, यानी कि यह सप्ताह क्विक रिजल्ट वाला है। अभी किया हुआ कार्य आपको अभी ही फल देगा। आगे बढ़िए, चिंता ना करिए, थोड़ा पॉजिटिव हो जाइए, समय आपका है।
बिल्कुल, मेष, वृषभ और मिथुन राशि की तो बात हो गई। अब एक सवाल चिराग जी मैं लेता हूं, विदेश में अभ्यास करने के लिए ग्रेजुएशन के बाद में या आगे की पढ़ाई के लिए अगर कोई विद्यार्थी जाना चाहता है तो उसमें सफलता पाने के लिए विदेश में उसको वीजा हो जाए या वहां पर वो स्टडी करने के लिए जाता है उसमें सफलता पाए, उसके लिए उसको क्या उपाय करने चाहिए?
देखिए, सबसे पहले हम एक ही चीज बोलेंगे, गुरु क्या है? गुरु यानी जुपिटर। जुपिटर को क्या कहते हैं? Jupiter is the planet of good luck. यानी कि आप अगर एजुकेशन ले रहे हैं या तो फिर व्यवसाय कर रहे हैं, आप कोई भी कार्य के साथ जुड़े हुए हैं, तो जुपिटर क्या करता है? जुपिटर आपको उसमें ग्रोथ देता है। तो जो भी विद्यार्थी अब्रॉड जाना चाहते हैं तो उनका अगर गुरु मजबूत होता है, उनका चंद्र मजबूत होता है, तो उनको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। अब गुरु को मजबूत करने के लिए दो चीजें आप कर सकते हैं। ओम गुरुवे नमः इक्यावन बार, 101 बार, 151 बार रिसाइट कर सकते हैं। साथ साथ में गुरुवार के दिन पीले कलर की खिचड़ी आप कह सकते हैं, पीले कलर का खाना कह सकते हैं, तो फिर पीले कलर के कपड़ों का आप दान कर सकते हैं। इससे क्या होगा, धीरे धीरे आपका गुरु मजबूत होगा, आपके फेवर में होगा गुरु। यानी कि आप विदेश जाना चाहते हैं या तो फिर अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, करियर में ग्रोथ पाना चाहते हैं, या तो फिर विदेश जाके नौकरी करना चाहते हैं, तो हर एक चीज में आपको ग्रोथ मिलेगा। दूसरा, आपको अपना चंद्र मजबूत करना है। चंद्र को मजबूत करने के लिए आप शिवजी भगवान की आराधना कर सकते हैं, ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं, शिवलिंग पर जल चढ़ा सकते हैं, और साथ साथ में ओम सोम सोमाया नमः, ये चंद्र का मंत्र है। चंद्र मजबूत होगा तो मेंटली आपको शांति मिलेगी। मेंटली शांति मिलेगी तो क्या होगा, आपको जो डिसीजन लेने हैं, आप जो कार्य करना चाहते हैं, या फिर आपके दिमाग में जो चीजें चल रही है वह आप उसे बहुत अच्छी तरह से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि चंद्र मन का कारक है। अगर चंद्र मजबूत हो गया तो आप जीवन में कोई भी फील्ड में होंगे, कोई भी कार्य कर रहे होंगे, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो विद्यार्थी विदेश जाना चाहते हैं उनको सबसे पहले थोड़ा सा पॉजिटिव रहना है। कोई भी प्रकार का डिसीजन ले रहे हैं तो सोच समझ कर लेना है, और उसके ऊपर थियोरिटिकल साथ साथ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी लेना बहुत जरूरी है। क्योंकि हमने कई चीज बार ऐसा देखा है कि विद्यार्थी अब्रॉड चले जाते हैं पर वहां जाके वापस उनको तकलीफें होती है, कुछ नहीं कर पा रहे होते, फिर वापस शायद रिटर्न आना पड़ता है। पर हम चाहते हैं जाना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर जाके वहां पे करियर में स्टेबिलिटी मिलना इंपॉर्टेंट है। तो वो स्टेबिलिटी के लिए आप यहीं से ही प्रैक्टिस करिए, मन को मक्कम कर लीजिए और प्लानिंग करके करिए, तो जरूर से आपको सफलता मिलेगी।
जी, हमारी फोन लाइन खुल गई है और हम दर्शकों को बता दें कि आप अगर कोई सवाल करना चाहते हैं तो हमारी फोन लाइन अभी ओपन है, आप अपना सवाल कर सकते हैं। सवाल पूछने के वक्त आपको अपना टीवी का वॉल्यूम बंद रख के फोन पर आपको हमें अपना सवाल बताना है और अपनी जन्म तारीख बतानी है। तो चिराग जी, हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गए हैं, जल्दी से ले लेते हैं एक दर्शक। हेलो, अपना नाम बताइए और जन्म तारीख बताइए।
Sir good morning sir. Sir मैं कबीर बात कर रहा हूँ sir.
Good morning.
First जनवरी 1984।
हाँ, ओके।
सवाल?
सर बहुत परेशान हूँ सर, जॉब मिलती है फिर खो जाती है, फिर जॉब मिलती है फिर खो जाती है,
हम्म, आपको अपने करियर में स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है।
और पैसा भी सर टिकता नहीं मेरे पास।
हम्म, देखिए, जब भी, भी आपको अगर स्टेबिलिटी नहीं होती है तो फिर पैसा तो टिकेगा ही नहीं ना, क्योंकि आज जॉब आई कल चली गई, वापिस आई वापिस चली गई। आप ये समझ लीजिए कि मार्च के बाद, मार्च 2023 के बाद अच्छा समय शुरू हो रहा है। अच्छा समय यानी क्या? अच्छा समय यानी हर एक चीज़ में अच्छा। अगर आप जॉब चाहते हैं बदलना, नई अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं तो आपको नई अपॉर्चुनिटी मिलेगी। साथ साथ में इंपॉर्टेंट ये है कि आपको स्टेबिलिटी मिलेगी, प्रमोशन भी मिल सकता है, पर आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, आपको शुक्रवार के दिन लक्ष्मी जी की आराधना करनी है और शनिवार के दिन हनुमान जी को तेल सिंदूर चढ़ाएं, हनुमान चालीसा का पाठ करें और ओम हनुमंताय रामदूताय नमः का जाप करिए। जरूर से आपको स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी और आप जीवन में बहुत अच्छा प्रोग्रेस करेंगे।
जी, अब हम आगे बढ़ते हैं राशि में। कर्क राशि के जातकों के लिए आने वाला ये सप्ताह क्या लेके आया है?
अब हम आएंगे चौथी राशि यानी कि कर्क राशि। गणेश जी कहते हैं कि कर्क राशि वालों, अगर आप साझेदारी में व्यवसाय कर रहे हैं तो आपको जरूर से फायदा होगा। यह सप्ताह क्या है? यह सप्ताह डिसीजन लेने वाला सप्ताह है। जो भी चीजें आपके दिमाग में चल रही हैं, जो भी प्लानिंग आप कर रहे हैं, उसे आप एग्जीक्यूट कर दीजिए, इंप्लीमेंट कर दीजिए। आपका सप्ताह बहुत ही बेहतरीन रहेगा। कर्क राशि वालों, यह समझ लीजिए कि खट्टे मिठे विवाद आपके दाम्पत्य जीवन को और बेहतरीन बनाएंगे। आपको क्या करना है, गौ माता को हरा घास खिलाना है और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप जो भी कार्य में जुड़े हैं, आप अगर स्टूडेंट्स हैं, आपको ज़्यादा सोचना नहीं है। जितना ज़्यादा आप सोचेंगे उतना आप कंफ्यूजन में रहेंगे और कंफ्यूजन में रहेंगे it means stress आएगा, डिप्रेशन में आ सकते हैं। तो कंफ्यूजन में नहीं रहना है, थोड़ा सा स्पिरिचुअल की तरफ जाइए, थोड़ा सा भगवान के प्रति आपकी जो आस्था है उसको और बढ़ाइए। कर्क राशि वालों, यह समझ लीजिए कि आप बहुत बेहतरीन कर सकते हैं, पर खाली इंपॉर्टेंट ये है कि आपके स्वभाव को बदलने की जरूरत है।
अगर आपने अपने स्वभाव को, अपने नेचर को बदल दिया, जिद्दी स्वभाव आपको कुछ नहीं देकर जाएगा, जीरो मिलेगा आपको। जिद नहीं करनी है, समय को समझिए, लोगों की बातचीत को समझिए। आपको खुद की जिद नहीं करनी है, आपको ये नहीं चलाना है कि आप ही सही हैं दूसरे गलत हैं, नहीं। सबकी चीज समझिए, सब लोगों की जो सजेशन है उसे ध्यान में लीजिए। आप ये समझ लीजिए, दो तीन चीजें अगर आप करते हैं तो आपको बहुत मजा आएगा, यह सप्ताह बेहतरीन रहेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यह सप्ताह सीखने वाला सप्ताह है। जो भी चीजें आपने सीखी, जो भी चीजें आपने अपने दिमाग में दौड़ाई, आपको जीवन में जरूर से बहुत आगे तरक्की के मार्ग पर लेकर जाएंगी। अब हम आएंगे पांचवी राशि यानी कि सिंह राशि। गणेश जी कहते हैं कि सिंह राशि वालों, चंद्र और सूर्य आपके जीवन में बहुत अच्छा बदलाव लेकर आने वाले हैं। तो बदलाव क्या हो सकता है? बदलाव ये हो सकता है कि आप अभी सौ का मेहनत कर रहे हैं तो सौ के आपको रिजल्ट मिलता है तीस टका। यह सप्ताह आपको मिल सकता है अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट, नब्बे परसेंट। यह सप्ताह आप बहुत जोश रहेंगे, आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे, यानी कि जो जो कार्य आप करना चाहते हैं वो बहुत इजीली आप कर पाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि दुश्मन आपको कितना भी हैरान कर रहे होंगे, कितनी भी अड़चने ला रहे होंगे, आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। सिंह राशि वालों, यह समझ लीजिए कि कार्य क्षेत्र में, समाज में, परिवार में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, लोग आपकी बातचीत मानेंगे, लोग आपसे और भी प्रभावित होंगे। शुक्र आपके जीवन में बहुत बदलाव लाएगा। यह समझ लीजिए सिंह राशि वालों, सप्ताह आप है, जो मन चाहे, जो दिमाग में चीजें चल रही है, जो आपके दिल में चीजें चल रही है, उसे बाहर ला दीजिए। चिंता करने की थोड़ी सी भी जरूरत नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप जमीन, मकान या तो फिर प्रॉपर्टी के रिलेटेड कोई भी प्रकार का कार्य कर रहे हैं तो उसमें आपको अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। यस, आपको अच्छा मुनाफा भी मिल सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट एक और चीज यह है कि पास्ट में जो आपने इन्वेस्टमेंट्स किए थे, जो शेयर्स आपको अच्छे रिटर्न्स नहीं दे रहे थे, वो शेयर्स आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं। यानी कि सिंह राशि वालों, यह सप्ताह हर एक जो जूनी चीजें हैं, जो जूना इन्वेस्टमेंट है, प्लानिंग करके उसे ध्यान में रखकर चीजें करिए, आपको जरूर से फायदा होगा और आप आगे सौ सौ टका बढ़ने वाले हैं।
अब हम आएंगे छठी राशि यानी कि कन्या राशि। गणेश जी कहते हैं कि कन्या राशि वालों, यह सप्ताह क्या चीज का सप्ताह है? यह सप्ताह स्टेबिलिटी का सप्ताह है, यह सप्ताह पॉलिशिंग का सप्ताह है। यानी कि आपको अपने ऑफिस में, अपने घर में, अपने करियर में, एजुकेशन में छोटी-छोटी चीजों में बदलाव लाना है, थोड़ा-थोड़ा आपको सीखना है, स्मार्टली थोड़ा कार्य करना है, पॉलिशिंग करनी है। पॉलिशिंग करेंगे तो क्या होगा, तो फिर आपको अपने जीवन में, अपने करियर में, अपने व्यवसाय में एक अलग प्रकार की चमक देखने को मिलेगी। आपका सपना पूरा होने वाला है। आपका सपना क्या था? आपका सपना खुद का घर बनाना था, खुद की ऑफिस बनाना था। तो यह सप्ताह आप वो चीजें पूरी कर सकते हैं। आपको क्या करना है, गौ माता को हरा घास खिलाना है और साथ-साथ में आप यह समझ लीजिए कि मंगलवार के दिन गणेश जी के मंदिर जाएं, ओम गण गण पताय नमः का जाप करिए, गणेश जी को मोदक चढ़ाए, फूल चढ़ाए और गणेश जी की आरती करिए, जरूर से आपको फायदा होगा। आपके पार्टनर के साथ हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप इंप्रूव होगा और पार्टनर के साथ भी आप अच्छा समय बिता सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो आप इन्वेस्टमेंट करने का पिछले कुछ समय से विचार कर रहे थे, उसको आप मंगल, बुध, गुरु, शुक्र ये चार दिन में करिएगा। ये चार दिन में किया हुआ इन्वेस्टमेंट आने वाले समय में आपको अच्छा रिटर्न्स देगा। साथ साथ में आपके फील्ड के जो एक्सपर्ट्स उनसे भी थोड़ी सी सलाह लीजिए, खुद की जिद मत करिए, आपको जरूर से फायदा हो गया। कन्या राशि के जातकों, यह समझ लीजिए कि अभी आपको बीज बोने हैं, फिर धीरे धीरे पौधा उग के बड़ा पेड़ बनेगा। यानी कि अभी का किया हुआ इन्वेस्टमेंट आने वाले समय में आपको अच्छा रिटर्न्स देगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स आपके लिए बेहतरीन रहेंगे। यह सप्ताह बहुत अच्छी तरह से बीतेगा, बहुत शांति से बीतेगा। आप थोड़ा सा बिंदास हो जाएं और शांति से प्लानिंग करके चीजें करिए, जरूर से लंबे समय तक आपको अपने जीवन में बदलाव देखने को मिलेगा।
जी चिराग जी, अब बाकी राशियों की बात करेंगे, लेकिन अभी हमारे साथ फोन लाइन पर कई कॉलर्स जुड़ चुके हैं। राजस्थान से कॉलर है। हेलो, अपना नाम बताएं और जन्म तारीख बता के सवाल करें।
मेरा नाम है सर किशन चौधरी।
जी
सर नमस्कार।
आप जन्म तारीख बताइए।
दस पाँच उन्नीस सौ सत्तासी।
जी नमस्कार।
दस पाँच उन्नीस सौ सत्तासी सर, डेट ऑफ बर्थ।
अच्छा, और सवाल क्या है आपका?
सवाल ये है कि एक नौकरी में प्रोग्रेस नहीं हो रही। हेलो।
हम्म हाँ, नौकरी में प्रोग्रेस और क्या है?
हाँ जी, हाँ जी।
और जो पैसे नो, और जो पैसे में बरकत नहीं हो रही सर। और
ओके ओके।
हम्म। आपको थोड़ा सा मजबूत हो जाना है, थोड़ी सी मायूसी दूर करनी है, थोड़ा सा ज़्यादा लोड नहीं लेना है। आप लोड लेंगे तो कंफ्यूजन में रहेंगे और कोई भी डिसीजन नहीं ले पाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपने अंदर कुछ बदलाव लाने की ज़रूरत है, आपको अपना रूटीन बदलने की ज़रूरत है। जुलाई 2023 से समय थोड़ा इम्प्रूव हो रहा है आपके लिए, तो ये समय के दौरान अगर आप खुद का कार्य करना शुरू करने का विचार कर रहे हैं, जॉब को छोड़कर खुद का कुछ सोच रहे हैं, तो उसका प्लानिंग चालू कर दीजिए। जुलाई से समय अच्छा है, आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। पर सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप थोड़े से नेगेटिव हो चुके हैं, तो आपके अंदर जो नेगेटिविटी है उसे दूर करिए। वो नेगेटिविटी को दूर करेंगे तो आप अपने जीवन में पॉजिटिव बदलाव ला पाएंगे, वरना तो क्या होगा, समय बीत गया है, आगे भी ऐसे ही बीतता जाएगा और आपको यही लगेगा कि कुछ नहीं हो रहा। बदलाव अपने अंदर से शुरू करिए, फिर देखिए कि 3 महीने में, 4 महीने में आप अपने व्यापार में, अपने करियर में, अपनी जॉब में कितना चेंजेस देखने को मिलता है।
जी, एक और कॉलर हमारे साथ है। हेलो, अपना नाम बताएं और जन्म तारीख बताएं।
के बारे में क्वेश्चन पूछना था। डेट ऑफ बर्थ है उस, हेलो हेलो।
हेलो। जी जी बोलिए।
हाँ, डेट ऑफ बर्थ है पंद्रह नवंबर नाइन्टी, पंद्रह नवंबर नाइन्टी थ्री और टाइम है सुबह के तीन पंद्रह का, अ, मुंबई।
जी बताइए।
तो क्वेश्चन ये है कि उनका आउट ऑफ इंडिया जाने का
ओके। हम्म।
ओके।
चांसेस कब है?
हम्म, ओके।
हम्म, आउट ऑफ इंडिया जाने का चांसेस नवंबर 2023 से मई 2024 का समय बहुत बेहतरीन है। ये समय के दौरान अगर विदेश जाना चाहते हैं तो अच्छे योग दिख रहे हैं। साथ साथ में विदेश जाके कुछ पढ़ना चाहते हैं, अगर स्टूडेंट वीजा के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो उसके योग थोड़े बहुत अच्छे दिख रहे हैं। कनाडा उनके लिए बेहतरीन रहेगा, उसका प्लानिंग कर लीजिए, अभी से शुरू कर दीजिए। 120% 2024 के फर्स्ट हाफ में तो वो पहुंच ही जाएंगे, यानी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। खाली साईं बाबा का नाम लेना है, ओम नाथ का जाप करना है और एक साईं बाबा के नाम की बाधा रख लेनी है कि अगर ये कार्य हो जाता है, वीजा मिल जाता है, तो एक बार आप शिरडी को जरूर से जाकर आएंगे, जरूर से आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी।
जी, एक और कॉलर जुड़ चुके हैं हमारे साथ। जी, आपका नाम बताइए, जन्म तारीख बताइए और सवाल कीजिए।
जितेंद्र महावर।
जी, जन्म तारीख बताइए।
बारह नौ संतानवे।
ओके, अब क्या पूछना चाहते हैं आप?
मेरी शादी नहीं हो रही है।
शादी नहीं हो रही है।
हम्म, देखिए, शादी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपको कुछ कार्य करना पड़ेगा, आपको जीवन में कुछ बदलाव लाना पड़ेगा। अभी ऐसा लग रहा है कि आप जीवन में बहुत निराश हैं, बहुत आप आलसी हो गए हैं, आप कुछ करना चाहते भी हैं, नहीं भी करना चाहते। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको कुछ बदलाव अपने अंदर लाने होंगे, आपको करियर में कुछ करना होगा। 2024 के अंत का योग दिख रहा है शादी का, तो शादी का प्लानिंग तब करिए, पर अभी अपना फोकस थोड़ा करियर पे करिए। थोड़ा सा अगर आप करियर पे ध्यान देंगे तब जाके मजा आएगा, वरना 2024 के बदले 2027 तक भी आपकी शादी नहीं होगी। पर अगर आपने करियर में कुछ कर दिखाया तो जरूर से आपको अच्छे रिश्ते मिलने शुरू होंगे।
जी चिराग जी, कई बार ऐसा हमने देखा है कि कुछ लोग जो होते हैं वो अपने स्वभाव के कारण भी दुखी होते हैं, चाहे वो अपने करियर में नुकसान पहुंचाते हैं या अपने फैमिली के लोगों के साथ भी डिस्प्यूट में, अ, शामिल दिखते हैं। तो स्वभाव में क्या परिवर्तन हो सकता है, क्या उसके लिए कोई उपाय आप बताना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो हम आपको एक ही चीज बताना चाहेंगे कि आप इंसान के व्यक्ति, एक व्यक्ति के जीवन में सब कुछ बदलाव ला सकते हैं, उसके स्वभाव को बदलना नामुमकिन है। आप इंसान के स्वभाव को कभी नहीं बदल सकते, पर हाँ, कभी-कभी कोई इंसान समय के हिसाब से थोड़ा चिड़चिड़ापन हो जाता है, थोड़ा आलस हो जाता है, पर जब भी इंसान ने मेंटली थोड़ा मजबूत हो गया कि नहीं मुझे ये कार्य करना ही है, मुझे मेहनत करनी है, मुझे अपना बेस्ट देना है, तो जरूर से वो चीजें कर पाएगा।
हम्म।
अब वो चीजें कैसे कर सकता है? मेंटली मजबूत यानी चंद्र को मजबूत करना है, साथ साथ में सूर्य, सूर्य भी अगर आपकी कुंडली में बलवान होता है तो आप एक अलग प्रकार की रोशनी अपने अंदर अनुभवते हैं।
हम्म।
सूर्य को मजबूत करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, सूर्य देवता को जल चढ़ा सकते हैं, साथ साथ में सूर्य का मंत्र किया जा सकता है, ओम ह्रीं सूर्याय नमः। इससे क्या होगा, और साथ साथ में आप थोड़ा योग प्राणायाम भी करेंगे तो आपको अपने जीवन में, आपको अपने स्वभाव में जरूर से कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा। जब भी, भी आप थोड़े स्पिरिचुअल हो जाते हैं, थोड़ी सी आपकी आस्था भगवान के प्रति आप बढ़ा देते हैं, तो क्या होता है, तो उससे आपको अपने अंदर बदलाव देखने को मिलता है। मंत्र क्या होते हैं? मंत्र यानी आप जो चिट्ठी लिखना चाहते हैं भगवान को, भगवान के कान तक वो चीजें पहुंचती है। तो आप मंत्र करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके शरीर में, आपके स्वभाव में, आपके नेचर में कुछ पॉजिटिव बदलाव आपने को देखने को मिलते हैं, और ये आप करेंगे तो 150% आपको अपने अंदर बदलाव देखने को मिलेगा।
हम्म। हम्म। जी, एक कॉलर जुड़ चुके हैं हमारे साथ। हेलो, नमस्कार, आपका नाम बताइए और जन्म तारीख बताइए।
हेलो,
हेलो।
जी नमस्कार, आपका नाम क्या है और जन्म तारीख बताइए आपकी।
जी मेरा नाम सुशीला है, मेरे लड़के का जन्म है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे।
क्या प्रश्न है?
अच्छा, और
जी उसकी शादी नहीं हो पा रही कहीं जी, बन नहीं रहे योग।
अभी क्या करते हैं आपके सन?
तो अब अभी तो ये केमिकल का ही काम शुरू करा अपना बस।
हम्म, शादी का योग हमें दिख रहा है सितंबर 2023 से मार्च 2024 के बीच में, पर जो समाज के आप हैं उसमें थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, तो थोड़ा सा आगे पीछे भी अगर होता हो तो कर दीजिएगा। दूसरा, फट मंगनी फट ब्याह होगा, यानी कि आपने लड़की देखी, उसको जितना जल्दी हो सके एंगेजमेंट करके सगाई करके आप शादी की तारीख निकाल के शादी कर लीजिएगा। सितंबर के बाद का समय अच्छा है, तो ये समय के दौरान थोड़ी सी आप जो तलाश है, जो सर्च है लड़की की, वो बढ़ा दीजिएगा, जरूर से आपको बच्चे के लिए अच्छे रिश्ते मिलेंगे।
बिल्कुल, अब हम आगे तुला, वृश्चिक और धन राशि की बात करेंगे, लेकिन अभी हमें एक ब्रेक लेना पड़ेगा। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद और बात करेंगे तुला, वृश्चिक और धन राशि की, और साथ में आपके कॉल्स भी लेंगे। मिलते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपका स्वागत है ज्योतिष चक्र विशेष कार्यक्रम में। हमारे साथ चिराग जी जुड़े हुए हैं। चिराग जी, अब हम बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के जातकों के लिए आने वाला ये सप्ताह क्या लेके आया है?
दोस्तों अब हम आएंगे सातवीं राशि यानी कि तुला राशि। गणेश जी कहते हैं कि तुला राशि के जातकों आपको क्या करना है, आपको अपने मन को एक ही जगह केंद्रित करना है। आप जो भी कार्य करना चाहते हैं उसी पर फोकस करें, जरूर से आपको अच्छा परिवर्तन देखने को मिलेगा। जो लोग सरकारी कर्मचारी है, जो लोग प्राइवेट में कार्य कर रहे हैं या तो गवर्नमेंट के साथ कोई भी कार्य कर रहे हैं, आपको बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, बड़ा पद मिल सकता है। अगर जमीन खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय बहुत ही बेहतरीन है। यह समझ लीजिए कि यह सप्ताह क्या चीज का सप्ताह है, यह सप्ताह सत्ता का सप्ताह है। जो पोजीशन पर जहां पर आप जाना चाहते हैं, अगर आप लोग, अ, आईपीएस है, आईएएस है, सिविल सर्वेंट्स है और आप ट्रांसफर चाहते हैं, कोई अच्छी पोजीशन चाहते हैं, तो वो आपको मिल सकती है। पैतृक संपत्ति मिल सकती है और कोई लीगल डिस्प्यूट है तो।
आपके फेवर में आ सकते हैं। बातचीत के द्वारा हर एक मुसीबत का आप समाधान, हर एक समस्या का समाधान आप निकाल सकते हैं। तुला राशि के जातकों, आप यह समझ लीजिए कि जो चीजें जैसे जैसे आप करना चाहते हैं, करवाना चाहते हैं लोगों से, यह सप्ताह आपके फेवर में है। आपके हुए डिसीजन लोग मानेंगे, लोग आपको फॉलो करेंगे, आप एक अच्छे लीडर बन सकते हैं। यानी कि ये आप सोच लीजिए कि आपको क्या करना है, आपका जो टारगेट है, आपका जो गोल है, उस पर पहुंचने में शायद आपको समय नहीं लगेगा। प्लानिंग करके करिए, समय आपका है और सबसे इंपॉर्टेंट प्लानिटरी पोजीशंस आपके फेवर में है, जरूर से फायदा होगा। अब हम आएंगे आठवीं राशि यानी कि वृश्चिक राशि। गणेश जी कहते हैं कि वृश्चिक राशि वालों, आप लोग बहुत होशियार हैं, आप लोग बहुत चालाक हैं, सिचुएशन को बहुत अच्छी तरह से आप समझ लेते हैं और फिर कैसे कार्य करना या उस समय क्या बातचीत करनी, कैसे अपने आप को प्रेजेंट करना आपको बहुत अच्छी तरह से आता है। यानी कि कठिन समस्याओं में भी आप अच्छी तरह से उसका हल निकाल लेते हैं। यह सप्ताह क्या चीज का सप्ताह है? यह सप्ताह आ-, आपका रिस्पेक्ट बढ़ेगा। आपके जो पिछले कार्य किए हुए हैं उससे आपको समाज में मान सम्मान भी बढ़ेगा और लोग आपकी बात मानेंगे। अगर आप व्यवसाय कर रहे हैं तो आपको कुछ नए प्रोजेक्ट्स, नए ऑर्डर्स, नए टेंडर्स आपको मिल सकते हैं। जो चीज अटकी हुई थी पिछले कुछ समय से, वो यह सप्ताह में आप निकलाएंगे। आप होशियार हैं, आपको ये पता है कि ये कार्य कब कैसे कहाँ निकलेगा। आपके जो प्रेम संबंध है वो और भी मजबूत होंगे और रिलेशनशिप मजबूत होगा तो आप ये समझ लीजिए कि जीवन में आप हर एक पड़ाव को अच्छी तरह से पार कर सकते हैं। साथ-साथ में आप अपने बॉसेस का, अपने सीनियर्स का भी ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर पाएंगे। It means promotion निश्चित है या तो फिर सैलरी में इंक्रीमेंट निश्चित है। आपका जो विश्वास है और भी बढ़ेगा। सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज है कि जो आपने स्टार्टअप किया था, जो आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा था, कहीं ना कहीं मायूसी आ रही थी, कहीं ना कहीं एक स्ट्रेस में आप जी रहे थे, तो वो मायूसी, वो स्ट्रेस धीरे धीरे यह सप्ताह दूर हो जाएगा। और स्ट्रेस दूर होगा तो क्या होगा?
आप अपने कार्य को अच्छी तरह से कर पाएंगे। वृश्चिक राशि के जातकों, आपको क्या करना है? आपको बुधवार के दिन विष्णु जी की आराधना करनी है और शुक्रवार को लक्ष्मी जी की आराधना करनी है। यह समझ लीजिए कि ये दो भगवान की आपने आराधना की तो आप हर पड़ाव को अच्छी तरह से पार कर पाएंगे, सप्ताह अच्छी तरह से बीतेगा। अब हम आएंगे नवमी राशि यानी कि धनु राशि। गणेश जी कहते हैं कि धनु राशि के जातकों, आपकी तो राशि ही धन की है, यानी कि यह सप्ताह धन कमाना हो, यह सप्ताह आगे बढ़ना हो, एक्सपेक्टेशन नहीं रखना है, किसी के भरोसे भी नहीं रहना है। आपने किसी से उम्मीद रखी, एक्सपेक्टेशन रखी तो आपकी उम्मीद टूट सकती है। उम्मीद रखे बिना कार्य करेंगे तो जरूर से आपको आर्थिक लाभ मिलेगा। अचानक आपको अपने जीवन में कुछ अच्छा समाचार मिलेगा, सुनने को मिलेगा। आप यह समझ लीजिए कि कहीं से आपको अच्छे रिटर्न्स मिल गए, अटका हुआ पैसा मिल सकता है, प्रॉपर्टी बेचना चाह रहे थे तो उसमें आपको अच्छी डील मिल सकती है, खरीदना चाह रहे थे तो उसमें अच्छी डील मिल सकती है। यानी कि यह समझ लीजिए धनु राशि वालों, कुछ ना कुछ आपके साथ अपने जीवन में अचानक होगा और वो अचानक होने वाला कार्य आपको बहुत मजबूत बनाएगा। सभी बाधाएं दूर होंगी और बाधाएं दूर होंगी तो क्या होगा, घर का जो माहौल है वो और भी बेहतरीन हो जाएगा। और माहौल बेहतरीन होगा यानी आप जीवन में खुश हैं। आपको चाहिए क्या? Mental happiness. अगर आप मेंटली खुश हैं तो आप जीवन में बहुत आगे बढ़ेंगे। और घर का वातावरण अगर अच्छा रहा, ऑफिस का वातावरण अच्छा रहा, तो जीवन में आपको कोई भी चीज की जरूरत नहीं है। धनु राशि वालों, आप शुक्रवार के दिन सफेद वस्तुओं का दान करें, सफेद चावल का भी आप दान कर सकते हैं और यह दान आप शाम के बाद करिए, 6 बजे के बाद करिए, जरूर से आपको फायदा मिलेगा।
जी चिराग जी, हम आखिरी तीन राशि की बात करें उससे पहले आ, काफी सारे कॉलर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, तो हम जल्दी से एक कॉल ले लेते हैं। हेलो, नमस्कार, आपका नाम बताइए और जन्म तारीख बताकर सवाल कीजिए। हेलो, जी लगता है कॉल कट गया है। दूसरा एक कॉलर्स भी है हमारे साथ। हेलो, नमस्कार।
बोल रहा हूँ खरगोन से जी।
जी, खरगोन से बोल रहे हैं। आपकी जन्म तारीख, जन्म तारीख बता के सवाल कीजिए।
जन्म
जन्म तारीख बताइए आपकी और सवाल कीजिए।
जन्म तारीख है पाँच सात उन्नीस सौ अड़सठ।
अच्छा,
आपका टीवी बंद करिए और फिर बोलिए आप।
जन्म तारीख है पाँच बात करो।
आपका टीवी का वॉल्यूम, अ, प्लीज कम कर दीजिए और फोन पर आपका सवाल बताइए।
पाँच सात उन्नीस सौ अड़सठ। टीवी की आवाज़ कम कर दे।
हेलो,
अब हमारे साथ दूसरे कॉलर जुड़ चुके हैं। हेलो
हेलो,
जी नमस्कार, आपका नाम, जन्म तारीख और सवाल पूछना चाहते हैं, बताइए।
हेलो, नाम, नाम है मनु शर्मा, जन्म तारीख है 14 अप्रैल 1985।
हम्म।
ओके, सवाल?
सवाल यह है कि उसको जॉब लगेगी कि नहीं लगेगी। वो, वो बहुत कठिन परिस्थितियों से गुजर रहा है, काम कर रहा है, जॉब नहीं लग रही सरकारी।
हम्म
हम्म। देखिए, सबसे पहले तो हमें लगता नहीं है कि सरकारी जॉब के अच्छे योग नहीं दिख रहे हैं, तो आपको सरकारी जॉब का जो आइडिया है, जो दिमाग में आपकी धगश है सरकारी जॉब की, उसे छोड़कर आपको थोड़ा प्राइवेट सेक्टर की तरफ आगे बढ़ना होगा। दूसरा, आप थोड़े से जिद्दी लगते हैं, तो आपकी जो जिद है उसको उतारिए, ईगो को थोड़ा कम करिए और सभी लोगों का सजेशन फॉलो करके जीवन में आगे बढ़िए। प्राइवेट सेक्टर जॉब आपके लिए बेहतरीन है। वापिस हम बोलते हैं प्राइवेट सेक्टर, सरकारी सेक्टर को भूल जाएँ। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी में आपको अच्छे योग दिख रहे हैं, लग जाइए। आने वाले 45 दिन में आपको जॉब मिलेगी, उसमें लग जाइए और जीवन में आगे बढ़िए।
जी चिराग जी, अब बात करते हैं मकर, कुंभ और मीन। मकर राशि के जातकों के लिए क्या खास है अगले में?
अब हम आएँगे 10वीं राशि यानी कि मकर राशि। गणेश जी कहते हैं कि मकर राशि के जातकों, यह सप्ताह आपका ही सप्ताह है। यह सप्ताह जीवन में आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। ट्रैवलिंग आपके जीवन में कुछ बदलाव लेकर आ रही है। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो ट्रैवलिंग हो सकती है। अगर आप खुद का व्यापार कर रहे हैं और व्यापार के रिलेटेड आपको जाना है, कहीं मार्केट में क्लाइंट्स को मिलना है, फॉरेन जाना है या तो फिर आउट ऑफ स्टेट जाना है, तो उस पर आप जाइए। बातचीत पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कम्युनिकेशन रिलेटेड कुछ इश्यूज हो सकते हैं, पर प्रॉपर बातचीत करेंगे तो जरूर से आपको फायदा होगा। ओम नमः शिवाय का जाप करिए, शिवजी भगवान को याद करिए। ओम शब्द में बहुत ताकत है। थोड़ा सा मेडिटेशन भी करिए।
मकर राशि के जातकों, यह समझ लीजिए कि सप्ताह आपके जीवन में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज लेकर आ रहा है। आपको वो अपॉर्चुनिटीज कैसे पकड़नी है वो आपके हाथ में है। जो लोग स्टूडेंट्स हैं वो लोग कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं, जो लोग अब्रॉड जाना चाहते हैं, या तो फिर जो लोग स्ट्रेस में हैं उनको अपना स्ट्रेस उतारना है, उनको थोड़ा सा स्ट्रेस उतारने के लिए पॉजिटिव चीजें करनी है। पॉजिटिव यानी क्या, आप योगा कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, साथ साथ में आप शनिवार के दिन, मंगलवार के दिन हनुमान जी की आराधना कर सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप, विष्णु भगवान का ये जाप कर सकते हैं। आप यह समझ लीजिए मकर राशि के जातकों, जीवन में आगे बढ़ने का आपको मौका मिला है, अभी नहीं तो कभी नहीं, नाउ और नेवर, यानी कि अपॉर्चुनिटी को हाथ से मत जाने दीजिए। सोच लीजिए आपको क्या करना है और खान पीन पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। फूड रिलेटेड आप कोई कार्य भी करना चाहते हैं तो भी समय बहुत बेहतरीन है। अगर ऑलरेडी कार्य कर रहे हैं और उसको एक्सपांड करना चाहते हैं, करिए। सप्ताह आपका है, अच्छे रिजल्ट्स आपको जरूर से देखने को मिलेंगे। स्टमक रिलेटेड, पेट रिलेटेड तकलीफें हो सकती है, सावचेती रखिएगा, जंक फूड को अवॉइड करिएगा। सप्ताह आपका है, अच्छी तरह से उसे एंजॉय करिए। अब हम आएंगे ग्यारहवीं राशि यानी कि कुंभ राशि। गणेश जी कहते हैं कि कुंभ राशि के जातकों, आपने सोच लिया है कि आपको जीवन में क्या करना है, आप मजबूत भी है, पर कहीं ना कहीं आपके कार्य अटक रहे हैं, कहीं ना कहीं जो आप डिसीजंस ले रहे हैं वो आपके फेवर में नहीं आ रहा है। पर यह सप्ताह क्या रहेगा? यह सप्ताह आपका सकारात्मक ऊर्जा से भरा हुआ रहेगा, यानी कि आप अगर ऊर्जा से भरे हुएंगे तो आप नए लोगों के संपर्क में आएंगे, नए मित्र बनेंगे और वो आपको अपने व्यापार में, आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने का मौका देंगे, आपको कुछ क्रिएटिव आइडियाज देंगे, आपके जीवन में बदलाव लाएंगे। आपको दूसरा क्या करना है, आपको चींटियों को आटा देना है। यह समझ लीजिए कि आपके जीवन में जो बाधाएं आ रही थी, जो अड़चने आ रही थी, वो धीरे धीरे कटती जाएगी और वो कम हो जाएगी तो क्या होगा, आपको जीवन में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। दूसरा, अगर आपके घर पे बुजुर्ग है तो उनकी सेहत का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। यह सप्ताह थोड़ा सा हेल्थ कॉन्शियस रहिएगा। एल्डर्स की, बुजुर्गों की, माता पिता, दादा दादी, जो भी घर पे बुजुर्ग है उनकी सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। साथ साथ में जो लोग हार्ट पेशेंट्स हैं उनको थोड़ा सा और केयरफुल रहने की जरूरत है, पर अगर आप केयरफुल रहेंगे तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अलर्ट मोड पर रहेंगे तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, समय अच्छी तरह से बीतेगा। पर खाली एक ही शब्द कहेंगे कि थोड़ी सी सावधानी रखिएगा तो सप्ताह अच्छी तरह से बीतेगा।
अब हम आएंगे बारहवीं राशि यानी कि मीन राशि। गणेश जी कहते हैं कि मीन राशि के जातकों, यह सप्ताह आपका सप्ताह है, यानी कि जो आपने इन्वेस्टमेंट्स किए थे, जो आपने बिजनेस में बातें करके रखी थी, वो चीजें होंगी और उससे क्या होगा, उससे आपका मन प्रसन्न रहेगा, आप खुश रहेंगे। विदेश में अगर कुछ कार्य करना चाहते हैं, अगर विदेश जाकर पढ़ना चाहते हैं, कोई भी प्रकार का अब्रॉड रिलेटेड कार्य आपके जीवन में बदलाव लाएगा। दूसरा, धन आगमन भी होगा। अच्छे परिवर्तन आपको अपने जीवन में देखने को मिलेंगे। साथ साथ में जो पार्टनर्स के साथ डिस्प्यूट चल रहा था, उसमें जो मनमुटाव चल रहा था, उस वो मनमुटाव भी यह सप्ताह दूर होने लगेगा। और ट्रेडिंग अगर आप करते हैं पार्टनरशिप में तो भी वो फायदेमंद साबित होगी। आपको क्या करना है, आपको शिव चालीसा का पाठ करना है। और अगर आप कोई भी जगह जा रहे हैं तो आपको पॉजिटिव सोचना है, ज़्यादा लोड नहीं लेना है, स्ट्रेस नहीं लेना है। आप यह समझ लीजिए कि यह सप्ताह लीडरशिप वाला सप्ताह है। यह सप्ताह लोग आपको देखेंगे, लोग आपकी बात मानेंगे, लोग आपको फॉलो करेंगे। मीन राशि के जातकों, आप सोच लीजिए, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि कुछ स्पिरिचुअल चीजें आपके साथ हैं, कुदरत आपके साथ है, तो हमें लगता ही नहीं है कि आपको चिंता करने की जरूरत होगी।
जी जी चिराग जी, बारह राशि का भविष्य बताया। अब बताइए कि हम बारह राशि से एक कंक्लूजन पे आए, अगर आज आप कुछ टिप्स देना चाहें हमारे दर्शकों के लिए, कुछ ऐसी बातें बताना चाहें जो जीवन में बदलाव ला सकती है, तो ऐसी कौन सी टिप्स बताना चाहेंगे?
देखिए, अब हम आएंगे कंक्लूजन पे कि ऐसा सभी बारह राशि वाले कॉमन क्या कर सकते हैं कि जिससे उनके जीवन में कुछ बदलाव आए। तो मंत्र है रुद्र मंत्र। वो मंत्र है ओम नमो भगवते रुद्राय नमः। ये मंत्र का अगर आप जाप करते हैं तो जो भी नेगेटिविटीज है, जो भी अड़चने आ रही हैं, और आप जो कार्य करना चाहते हैं, जो व्यापार के साथ जुड़े हैं, स्टूडेंट्स अगर एजुकेशन के साथ जुड़े हैं, तो उसमें आपको पावर मिलेगा। पावर मिलता है तो क्या होता है, तो डायरेक्टली आप दस टका मेहनत करेंगे, आपको पचास टका रिजल्ट मिलेगा। या तो फिर आप ये कह सकते हैं कि आप सौ सौ टका मेहनत कर रहे हैं, पर कहीं ना कहीं आपका ग्रोथ अटक रहा है, कहीं ना कहीं जो चीजें आप करना चाहते हैं, जिस लेवल पे पहुंचना चाहते हैं, वहां पर नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो मंत्र आप यह समझ लीजिए, मंत्र डायरेक्टली भगवान के कानों तक जाते हैं और मंत्र आप करेंगे तो आपको जरूर से जीवन में सिद्धि देखने को मिलेगी, फायदा देखने को मिलेगा।
बिल्कुल। अभी एक आखिरी सवाल चिराग जी, आने वाले सप्ताह में शेयर मार्केट में किस प्रकार की हलचल देखने को मिल सकती है?
देखिए, शेयर बाजार में हमें लगता है कि आने वाला सप्ताह यानी कि ये जो सप्ताह आ रहा है उसमें थोड़ा सा इंस्टेबिलिटी देखने को मिल सकती है, पर मेजरली कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। पर हमारा आपको खाली एक ही सजेशन है, शेयर बाजार ऊपर हो कि शेयर बाजार नीचे हो, अगर आप पॉजिटिवली एक तो और अलर्ट मोड पर रहकर और तीसरा एक्सपर्ट्स का लेकर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप जीवन की बाजी, शेयर बाजार का इन्वेस्टमेंट आपको जरूर से लाभदायक रहेगा।
जी चिराग जी, अब समय हो चला है इस कार्यक्रम का अंत करने के लिए, तो हमारे पास समय का भी तकाजा है, तो आप हमारे स्टूडियो में आए, दर्शकों को बहुत अच्छी टिप्स दी, बहुत बहुत धन्यवाद।
श्री श्री गणेशाय नमः।
तो दोस्तों, अगले सप्ताह ज्योतिष चक्र विशेष कार्यक्रम में फिर से मुलाकात होगी इसी समय। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए, नमस्कार।